दोस्तों, जब NDTV ग्रुप से रवीश कुमार ने इस्तीफा दिया था, तब ऐसा बहुत लोगों ने कहा कि NDTV पर इसका कोई असर नहीं पड़ेगा, चाहे फिर वो चैनल हो जो कि ब्रॉडकास्ट तौर पर चल रहा है, चाहे फिर वो NDTV का यूट्यूब चैनल हो या फिर NDTV की लोकप्रियता हो। जिस तरह से NDTV ग्रुप को, NDTV चैनल को, NDTV के हिंदी चैनल को इस तरीके से देखा जाता रहा है कि वो निष्पक्ष पत्रकारिता करता है, अब कहीं ना कहीं वो निष्पक्षता पर सवाल उठने शुरू हो गए हैं और सवाल उठने का नतीजा जो है दोस्तों अब नजर आ रहा है वो भी NDTV के यूट्यूब चैनल्स पर। खबर क्या है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं The Nation. दोस्तों, थोड़े समय पहले रवीश कुमार जी ने जो अपना ऑफिशियल यूट्यूब चैनल बनाया है उससे जुड़ी उन्होंने जानकारी दी कि उनके चैनल पर 4 मिलियन सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। और ये देखिए, जाहिर सी बात है, बहुत बड़ी बात है, क्योंकि आ, कोई भी वरिष्ठ पत्रकार अचानक से अगर टीवी लाइन छोड़कर यूट्यूब चैनल अपना स्टार्ट करता है, साथ ही डिजिटल चैनल स्टार्ट करते हुए नई नई चीज़ें लाने की कोशिश करता है, तो उसे समय लगता है वो सारी चीज़ें करने में। लेकिन उन्होंने बहुत कम समय में 4 मिलियन सब्सक्राइबर्स बनाए, इसको एक तरीके से रिकॉर्ड भी आप कह सकते हैं। लेकिन आ, सबसे ज्यादा बड़ी खबर अभी इस वक्त ये है दोस्तों कि एक तरफ रवीश कुमार जी के सब्सक्राइबर्स में दिन पर दिन बढ़ोतरी होती जा रही है, तो वहीं दूसरी तरफ वो NDTV जिससे रवीश कुमार जी इस्तीफा दे चुके हैं, अब उसी NDTV के सब्सक्राइबर्स में गिरावट आनी शुरू हो गई है। और ऐसी वैसी गिरावट नहीं आई है, लाखों में गिरावट आई है। इस वक्त आपकी स्क्रीन पर एक ट्वीट आपको दिखा रही हूं। ये ट्वीट कहता है कि रवीश कुमार के NDTV छोड़ते ही, नए मालिक के आते ही NDTV को लाखों का नुकसान हुआ है। और ये जो लाखों का नुकसान हुआ है ये सब्सक्राइबर्स के नजरिए से हुआ है। NDTV इंडिया का जो यूट्यूब चैनल है दोस्तों, उस पर 2 लाख सब्सक्राइबर्स घट गए हैं, ये खबर सामने आ रही है, जिसकी चर्चा इस वक्त सोशल मीडिया पर धड़ल्ले से हो रही है। क्योंकि देखिए, वाकई अगर मैं NDTV की बात करूं और NDTV पर रवीश कुमार जी के चेहरे की बात करूं, तो आप भी ये बात जानते हैं कि जब तक रवीश कुमार जी NDTV में रहे हैं तब तक NDTV की लोकप्रियता इधर रही है, लेकिन जब उन्होंने इस्तीफा दिया तो वो लोकप्रियता घटकर यहाँ आ चुकी है। और यहाँ से यहाँ का जो फासला है, 2 लाख सब्सक्राइबर्स का फासला वो बताया जा रहा है। 2 लाख सब्सक्राइबर्स कम होना किसी टीवी चैनल के लिए हो सकता है कि अभी वो दिखाएं कि ऐसा कोई नुकसान नहीं हुआ है, लेकिन नुकसान तो है, क्योंकि जिस चैनल का अधिग्रहण देश के सबसे अमीर व्यक्ति ने किया हो या दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति ने किया हो दोस्तों, उस चैनल के सब्सक्राइबर्स में गिरावट की जगह बढ़ोतरी होनी चाहिए थी। जितने सब्सक्राइबर्स थे उसमें भी बढ़ोतरी होनी चाहिए थी कि भाई अडानी साहब ने चैनल का अधिग्रहण किया है, टेक ओवर किया है, तो ऐसे में तो चैनल के सब्सक्राइबर्स बढ़ने चाहिए थे, लेकिन बढ़ने की जगह घट गए यहाँ पर, और ऐसे वैसे नहीं घटे, दो लाख घटे हैं। देखिए, अगर रवीश कुमार जी की बात की जाए, रवीश कुमार जी ने जब से NDTV से इस्तीफा दिया है दोस्तों, NDTV में एक अलग सा माहौल नजर आ रहा है। आपने इससे पहले NDTV से इस्तीफों के बारे में कब सुना था? लास्ट टाइम कब सुना था? देखिए, मैं रवीश कुमार जी के इस्तीफे के दौरान की बात नहीं कर रही हूँ, मैं रवीश कुमार जी के इस्तीफे के पहले की बात कर रही हूँ। जब तक रवीश कुमार जी उस चैनल में थे तब तक एक भी खबर ऐसी नहीं सामने आई दोस्तों कि इस बड़े पद पर पदासीन व्यक्ति ने या किसी बड़े पद पर विराजमान व्यक्ति ने इस्तीफा दिया है NDTV से, ऐसी खबर सामने नहीं आई थी। लेकिन जब NDTV से रवीश कुमार जी ने इस्तीफा दिया तो इस्तीफों की बाढ़ सी आ गई है NDTV में। देखिए, कुछ चर्चित नाम तो बाहर भी आने शुरू हो गए हैं, ऐसे भी नाम होंगे जिनको चर्चा में आने नहीं दिया गया, लेकिन कुछ चर्चित नाम जो कि कहीं ना कहीं NDTV का स्तंभ रहे हैं, उन्होंने NDTV से अलविदा कह दिया है। मैंने थोड़े समय पहले ही आपको एक खबर बताई थी दोस्तों, और ये खबर सुपर्णा सिंह से जुड़ी हुई थी। ये जो खबर थी, ये खबर साफ तौर पर ये बता रही थी कि चैनल की जो ग्रुप प्रेसिडेंट सुपर्णा सिंह है, उन्होंने NDTV से इस्तीफा दे दिया। इतना ही नहीं, NDTV ग्रुप के chief strategy officer Arijit Chatterjee ने भी इस्तीफा दे दिया। इनके अलावा चीफ टेक्नोलॉजी और प्रोडक्ट ऑफिसर रहे हैं कंवलजीत सिंह बेदी, उन्होंने भी उन्होंने भी इस्तीफा दे दिया। तो जाहिर सी बात है कि इस्तीफों का दौर तो देखिए जारी है और NDTV से रवीश कुमार जी के इस्तीफे के बाद ही ये दौर शुरू हुआ है, क्योंकि रवीश कुमार जी NDTV का वो अटूट चेहरा रहे हैं जिनके आधार पर NDTV को एक नई पहचान मिली, निष्पक्ष पत्रकारिता वाले चैनल की पहचान। इकलौता ऐसा चैनल जो कि निष्पक्ष पत्रकारिता करता है। आज के दौर में भी जब कई मीडिया चैनल्स को खरीदा जा चुका है, कई पत्रकारों को खरीदा जा चुका है, ऐसे वक्त में भी आलोचना करने से या फिर आ, सवाल सत्ता से पूछने से पीछे नहीं हटे रवीश कुमार जी, और इसीलिए अभी भी उनकी जो पहचान है वो बरकरार है। अपने यूट्यूब चैनल के जरिए वो इस पहचान को बरकरार रखे हुए हैं दोस्तों। लेकिन NDTV का क्या? NDTV आ, ये आप बोल सकते हैं कि आबाद नहीं बर्बाद होता चला जा रहा है, और वहां बैठे जितने पत्रकार हैं उन लोगों को देखिए, कई ऐसे पत्रकार जो रवीश कुमार जी के भी समय में रहे हैं, अभी भी NDTV में विराजमान है। देखिए, रवीश कुमार जी ने भी ये बात बीबीसी के इंटरव्यू में कही थी कि मैंने अपनी मर्जी से NDTV से इस्तीफा दिया है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जो लोग वहाँ हैं उन लोगों को भी मैं कहूँ कि आप भी इस्तीफा दे दो। वो लोग अपनी मर्जी से वहाँ पर रुके हुए हैं, ये उनके मन की गवाही होगी कि वहाँ पर उनको रुकना है। मेरे मन ने मुझे गवाही नहीं दी, इसलिए मैं वहाँ से निकल गया। जाहिर सी बात है कुछ ऐसे पत्रकार होंगे भी, लेकिन अब NDTV में भी वो सिलसिला जल्द ही शुरू होने वाला है दोस्तों, जब दूसरे खरीदे हुए चैनलों की तरह ही उस चैनल में भी एक के बाद एक ऐसे लोगों की भर्तियां शुरू हो जाए जो सत्ता की चाटुकारिता करना जानते हैं। और ये आने वाले समय में आपको देखने को मिलेगा, जिसका ट्रेलर कहीं ना कहीं सब्सक्राइबर्स कम होने में ही नजर आने लगा है। अब अगर मैं बात करूं रवीश कुमार जी की, तो रवीश कुमार जी NDTV से इस्तीफा देने के बाद लगातार इंटरव्यूज पे इंटरव्यूज दे रहे हैं और हर इंटरव्यू हमेशा की तरह उनका अलग रह रहा है, क्योंकि हर इंटरव्यू में हर सवाल का जवाब अलग अंदाज में दे रहे हैं। न्यूज लॉन्ड्री को उन्होंने इंटरव्यू दिया है दोस्तों, न्यूज लॉन्ड्री को दिया गया पूरा इंटरव्यू तो सामने नहीं आया है, लेकिन उस इंटरव्यू से जुड़े कुछ सवाल जरूर सामने आ गए हैं जो कि न्यूज लॉन्ड्री के आर्टिकल में ही पता चलते हैं। देखिए, सवाल बहुत सारे पूछे गए और जो इंटरव्यू है उनका, वो इंटरव्यू वरिष्ठ पत्रकार अतुल चौरसिया ने लिया। अतुल चौरसिया ने इस इंटरव्यू में काफ़ी सारे सवाल उनसे किए, लेकिन इस सवाल के जवाब में उन्होंने सबसे महत्वपूर्ण बात जो कही है रवीश कुमार जी ने, उन्होंने ये कही है दोस्तों कि मैंने भावनात्मक रूप से यूं ही NDTV नहीं छोड़ दिया। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि मैंने भावना में आकर, इमोशंस में आकर मैंने NDTV से अलविदा कहा हो। मैंने काफ़ी वक्त लिया है, 23 अगस्त के बाद मैंने काफ़ी वक्त लिया है, ऐसा उन्होंने कहा। उन्होंने कहा बहुत सी चीज़ें ऐसी होती है जो शब्दों में नहीं दिखाई देती है, लेकिन आप हवा में महसूस उसको कर सकते हैं कि कहीं तो कुछ बदल रहा है, ये बात उन्होंने कही। इसी के साथ साथ रवीश कुमार जी से ये भी पूछा गया कि देश के सबसे लोकप्रिय भरोसेमंद टेलीविजन पत्रकार को दूसरे मीडिया संस्थानों ने नौकरी के लायक क्यों नहीं समझा, क्योंकि आप भी ये बात जान रहे होंगे दोस्तों कि रवीश कुमार जी ये बात कई इंटरव्यूज में कहते आए हैं कि किसी भी चैनल ने NDTV से इस्तीफा देने के बाद उनको ऑफर नहीं किया कि आइए आप हमारे साथ काम करिए। और बीबीसी के इंटरव्यू में उन्होंने ये भी कहा था कि ये बेशक अमीर हो सकते हैं, लेकिन ये इतने अमीर नहीं हैं कि ये मुझे खरीद सके। तो कहीं ना कहीं ये बात वो बोलते हुए नजर आए। सवाल उनसे ये भी किया गया न्यूज़ लॉन्ड्री द्वारा कि सवा देश के सबसे ताकतवर और लोकप्रिय प्रधानमंत्री ने सभी चैनल्स को अभी तक इंटरव्यू दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने सभी चैनल्स को इंटरव्यू दिया बगैर सिवाय एक शख्स के, वो है रवीश कुमार जी। रवीश कुमार जी को कोई इंटरव्यू अभी तक उन्होंने नहीं दिया है दोस्तों। रवीश कुमार ने कहा कि अब अगर अक्षय कुमार की किस्मत में ही इंटरव्यू है तो रवीश कुमार इसमें क्या कर सकते हैं। लेकिन ये बहुत दुखद है कि ये मीडिया भी उनकी जीत में एक महत्वपूर्ण कारक था। उनकी लोकप्रियता में बहुत सारे झूठ को सच में बदलने में इस मीडिया की भूमिका थी। फिर भी प्रधानमंत्री ने एक ओपन प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की हिम्मत नहीं जुटाई थी दोस्तों।
तो रवीश कुमार जी लगातार, जैसे मैंने कहा, इंटरव्यूज़ दे रहे हैं और इंटरव्यूज़ में वो अलग अलग बातें रख रहे हैं और अलग अलग सवालों के अलग अलग अंदाज में जवाब दे रहे हैं। लेकिन इतना तो देखिए समझा इससे जा सकता है कि रवीश कुमार जी के NDTV से इस्तीफा देने के बाद रवीश कुमार जी आबाद हुए हैं या फिर नहीं हुए हैं। देखिए, उनकी लोकप्रियता में तो कमी नहीं आई है, ये तो ज़ाहिर सी बात है और इसको समझा जा सकता है उनके यूट्यूब चैनल द्वारा। उनके यूट्यूब चैनल पर जिस तरह से व्यूज़ आ रहे हैं, व्यूअरशिप जिस तरह से बढ़ रही है, सब्सक्राइबर्स जिस तरह से बढ़ रहे हैं, उसी से समझा जा सकता है उनकी लोकप्रियता में कोई गिरावट नहीं आई है। लेकिन उनके इस्तीफा देने के बाद NDTV की लोकप्रियता और निष्पक्षता जो कि एक छवि बनी हुई थी NDTV की, उस छवि में गिरावट ज़रूर आई है, जो कि साफ़ तौर पर इन खबरों के ज़रिए देखी जा सकती है। दोस्तों, बहरहाल इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको ये पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी ही खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।